आज हम डिस्कस करेंगे Nutrition in plants, means कि प्लांट्स में Nutrition कैसे होता है, प्लांट्स अपना फूड कैसे बनाते हैं या फिर किसी से लेते हैं। सो प्रीवियस वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि प्लांट्स कैसे होते हैं, ऑटोट्रॉफिक। ओके, ऑटोट्रॉफिक का मतलब है कि वो अपना खाना खुद बनाते हैं, किसी दूसरे पे डिपेंड नहीं होते। तो आज हम वही जानेंगे कि किस तरह से बनाते हैं एक्चुअली वो अपना खाना। सो, देखिए, photosynthesis करने के लिए मीन्स प्लांट्स photosynthesis करते हैं। सो photosynthesis से वो अपना खाना, खाना बनाते हैं और photosynthesis को हम कीमोसिंथेसिस भी बोलते हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि कीमोसिंथेसिस क्यों बोलते हैं, ठीक है। तो photosynthesis के लिए हमें क्या-क्या चाहिए, मीन्स एक प्लांट को क्या-क्या चाहिए। photosynthesis के लिए उसे सनलाइट चाहिए, ठीक है, उसे कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए और उसे वाटर चाहिए। जब वो वाटर एब्जॉर्ब करता है तो साथ में मिनरल्स का भी एब्जॉर्प्शन करता है, ठीक है। तो ये तीन चीजें चाहिए। इसके अलावा वो प्लेस चाहिए जहाँ पे photosynthesis होनी चाहिए। तो इसको हम नॉर्मली ऐसे कंपेयर कर सकते हैं जैसे हमारे घर में खाना बनता है। तो जब खाना बनाना होता है तो पहले मम्मी क्या करती हैं, सारे इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करती हैं। जैसे आलू की सब्जी बनानी है तो आलू लेके आएँगी, टमाटर लेके आएँगी, प्याज लेके आएँगी, पानी भरेंगी, है ना। उसी तरह से प्लांट्स को भी सारे इंग्रेडिएंट इकट्ठा करके किचन में लेके जाने होते हैं। और वो किचन क्या है, लीफ, ठीक है। लीफ क्या है, प्लांट का किचन है जहाँ पे वो photosynthesis करने वाला है। अब देखो किचन में एक गैस स्टोव होता है, पूरे किचन में तो नहीं खाना बनता, खाना पकता कहाँ पे, गैस स्टोव पे। तो वैसे ही लीफ किचन तो है, लेकिन यहाँ पे जो गैस स्टोव है वो कौन है जिसपे एक्चुअली में खाना पकने वाला है, एक्चुअली में photosynthesis होने वाली है, वो है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल होता है जिसमें कि क्या होने वाली है, photosynthesis होने वाली है। ये याद रखिएगा, क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल होता है, ठीक। कभी कभार क्वेश्चंस में आपको क्लोरोप्लास्ट दे देंगे, क्लोरोफिल नहीं देंगे, तो आप वहां पे कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट में ही क्लोरोफिल मिलता है, ठीक है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स जब इकट्ठा हो जाते हैं तो photosynthesis की प्रोसेस होती है। अब देखते हैं photosynthesis का प्रोसेस है क्या। तो देखिए हमने कार्बन डाइऑक्साइड लिया, ठीक है, हमने वाटर लिया और इसको कराया हमने सनलाइट की प्रेजेंस में, ठीक, और हुआ कहाँ पे, क्लोरोफिल में। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा, C six H twelve O six, इसको हम ग्लूकोज बोलेंगे, ठीक है। और ये ग्लूकोज स्टार्च की फॉर्म में स्टोर होगा बेटा। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑक्सीजन मिलेगी जो कि प्लांट रिलीज कर देंगे बाहर, और साथ में वाटर मॉलिक्यूल्स मिलने वाले, ठीक है। बारह वाटर मॉलिक्यूल्स यूज होते हैं, उसमें से सिक्स आपको फिर से मिल जाते हैं, ठीक। तो ये जो पूरी प्रोसेस है, इसको, ये जो केमिकल इक्वेशन देख रहे हो, ये प्रोसेस होने वाली है प्लांट में ड्यूरिंग the photosynthesis. अब देखो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस जनरेट होते हैं कि ये ऑक्सीजन किससे लिबरेट हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड से या वाटर मॉलिक्यूल से। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। तो यहाँ पे एक्चुअली जब हाइड्रोलिसिस होती है, मींस जब वाटर ब्रेक होता है, ठीक है, तो तब ये जो ऑक्सीजन रिलीज होती है वो वाटर से रिलीज होती है, ना कि CO2 से। पहले ये लगता था हमें कि वो कार्बन डाइऑक्साइड का ऑक्सीजन है जो कि रिलीज हो रहा है, पर नहीं, जब टेस्ट किया गया, जब एक्सपेरिमेंट्स किए गए, तो हमें जब पता चला कि भाई जो जो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है ना वो कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं, वो वाटर का लिबरेट हो रहा है, ठीक है। वाटर जब ब्रेक डाउन होता है तो ऑक्सीजन रिलीज करता है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड। और इसका जो हाइड्रोजन है वो CO2 के साथ मिलके क्या बना लेता है, ग्लूकोज बना लेता है, ठीक है। CO2 convert हो जाता है ग्लूकोज में और हाइड्रोजन यूज कर लेता है वाटर का, और उसके बाद जो ऑक्सीजन बचता है वो बाहर लिबरेट कर दिया जाता है। तो ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, मीन्स ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि ऑक्सीजन लिबरेट हुआ किससे, तो ये लिबरेट हुआ वाटर मॉलिक्यूल से, ठीक है, ये याद रखना है आपको। इसके अलावा पूछा जाता है कि ठीक है क्लोरोप्लास्ट में तो होता है, क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल होती है, यहाँ पे photosynthesis हो रहा है, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि किस सेल में होता है, ठीक है, हमें ये पता चल गया कि प्लांट के किस पार्ट में होता है, तो वो लीफ है, ठीक। लीफ में कहाँ पे हो रहा है, तो क्लोरोफिल में हो रहा है। क्लोरोफिल कहाँ पे है, क्लोरोप्लास्ट में है, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सेल किस सेल में होता है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट या क्लोरोफिल, क्लोरोफिल तो पिगमेंट है, ठीक है, क्लोरोफिल क्या है, पिगमेंट है, ओके, ग्रीन पिगमेंट है, जो कि इंपॉर्टेंट है photosynthesis के लिए। उसी तरह जो क्लोरोप्लास्ट है वो एक सेल ऑर्गेनेल है। सेल ऑर्गेनेल का मतलब सेल के अंदर पाया जाने वाला ऑर्गेनेल, ठीक है। तो अब क्वेश्चन ये है कि ये सेल के अंदर पाया जा रहा है, तो कोई ना कोई कुछ सेल तो होगा ना जिसमें ये पाया जा रहा होगा, तो वो सेल कौन सा है, वो सेल है मीसोफिल सेल, ठीक है। जो सेल्स जिनमें की photosynthesis होती है वो सेल्स हैं लीफ में मीसोफिल सेल्स, और ये दो टाइप के सेल्स होते हैं, पैलासाइट और स्पॉन्जी सेल्स। ये जो आप बड़े-बड़े सिलेंड्रिकल सेल्स देख रहे हो ये पैलासाइट मीसोफिल सेल्स हैं, और ये जो आप सर्कुलर फॉर्म में देख रहे हो थोड़े-थोड़े डिस्टेंस पे, ये स्पॉन्जी सेल्स हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अभी तक आपने मीसोफिल नहीं सुना होगा क्योंकि प्रीवियस क्लासेस में मीसोफिल का नाम नहीं आया। प्रीवियस क्लासेस में तो हम बस यही पढ़ रहे थे कि क्लोरोफिल, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको पता होना चाहिए सेल ऑर्गेनेल क्लोरोप्लास्ट है और सेल कौन सा है, मीसोफिल सेल है, ठीक। तो ये पूरी चीजें मिलके क्या करती हैं, photosynthesis करने में हेल्प करती हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन एक और जनरेट होता है कि भाई ऑक्सीजन कहाँ से आई, वाटर तो रूट ने एब्जॉर्ब किया, ठीक है, पर ऑक्सीजन सनलाइट को पिगमेंट ने एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक, क्लोरोफिल पिगमेंट ने क्या किया, सनलाइट को एब्जॉर्ब कर लिया, पर कार्बन डाइऑक्साइड कैसे गई प्लांट के अंदर, ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारे पास। तो कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर ले जाने के लिए लीफ में छोटे-छोटे दरवाजे हैं, पोर्स हैं, जिनको हम बोलते हैं स्टोमेटा, ठीक है, जिनको हम बोलते हैं स्टोमेटा। तो स्टोमेटा पोर से कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाती है और CO2 ऑक्सीजन CO2 अंदर जाती है और ऑक्सीजन बाहर आती है। तो ये जो पोर्स है ना, गैसियस एक्सचेंज करने में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। स्टोमेटा पोर्स, तो स्टोमेटा पोर्स भी इस तरह से लीफ के अलग अलग पार्ट्स मिलके और प्लांट के अलग अलग पार्ट्स मिलके क्या करते हैं, photosynthesis के लिए हेल्प करते हैं। अब करें ही भी क्यों ना, क्योंकि सबको खाना तो चाहिए। अगर वो हेल्प नहीं करेंगे तो प्लांट photosynthesis नहीं कर पाएगा, और जो photosynthesis नहीं कर पाया तो फिर खाना किसी को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो प्लांट खुद से अपना फूड बनाते हैं और अपनी पूरी बॉडी में उसको ट्रांसपोर्ट करते हैं, किस टिश्यू के थ्रू या किस वेस्कुलर बंडल के थ्रू, तो वो है फाइलम। ये याद रख, सॉरी फ्लोएम। फ्लोएम के थ्रू क्या करते हैं, वो पूरी बॉडी में कंडक्ट करते हैं बना हुआ फूड, बने हुए मिनरल्स और आयंस, ठीक है। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपके डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो एज it is NCERT से आपको उनको लर्न करना है, समझाने का काम मेरा है पर लर्न आप करेंगे, ठीक है। तो कौन कौन से स्टेप्स हैं जो कि ड्यूरिंग the photosynthesis होते हैं, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, बट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगी लाइट की, कौन करेगा, क्लोरोफिल। उसके बाद है conversion of light energy to chemical energy and splitting of water molecule into hydrogen and oxygen. अब यहाँ पे देखो लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में किया जा रहा है, तो स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि केमिकल प्रोसेस है ये, ठीक है। जो सनलाइट की एनर्जी है, ठीक, तो वो पूरी केमिकल प्रोसेस में हेल्प कर रहा है, CO2 और वाटर को रिएक्ट कराने में हेल्प कर रहा है, उसकी प्रेजेंस के बिना तो नहीं हो सकता ना। तो ये क्या कर रहा है, ये लाइट एनर्जी कन्वर्ट हो रही है केमिकल एनर्जी में, और इसी की वजह से क्या हो रहा है, आपका जो हाइड्रोजन है, मतलब वाटर मॉलिक्यूल है, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ब्रेक डाउन हो रहा है, ठीक है। तो अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जो ऑक्सीजन लिबरेट होगी वो किससे लिबरेट होगी, वाटर मॉलिक्यूल से, ठीक है। और रिडक्शन होगा कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट से, ये भी हम बता बता चुके हैं आपको कि इसी CO2 से क्या बनने वाला, इसी CO2 और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से बनेगा आपका glucose molecule, okay, means carbohydrate. तो ये स्टेप्स हैं जो कि इन्वॉल्व होते हैं photosynthesis में। अब इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ important points during for the plants which grow in deserts, means ऐसे प्लांट्स जो कि डेजर्ट एरिया में ग्रो होते हैं। देखो हम सब जानते हैं अभी कि photosynthesis किस टाइम पे होती है, डे टाइम पे होती है, ठीक है, सबको पता है। लेकिन कुछ डेजर्ट प्लांट्स होते हैं, मींस ऑलमोस्ट जितने भी डेजर्ट प्लांट्स हैं ना, वो डे में photosynthesis नहीं करते। तो क्वेश्चन है कि भाई क्यों नहीं करते, और दूसरी बात जब डे में नहीं कर रहे हैं तो करते कब हैं, ठीक है। तो इसको समझते हैं जरा। देखिए जो डेजर्ट प्लांट्स है ना, जो डेजर्ट प्लांट्स हैं वो नाइट के टाइम में photosynthesis करते हैं, ठीक है, नाइट के टाइम में photosynthesis करते हैं, ओके। तो नाइट के टाइम पे कैसे, क्योंकि चाहिए होता है स्टोमेटा, स्टोमेटा तो दिन में खुलते हैं, ठीक है, जब स्टोमेटा खुलेगा तो CO2 आएगा और ऑक्सीजन बाहर जाएगा। तो डेजर्ट प्लांट में अगर रात में हो रहा है तो इसका मतलब है कि स्टोमेटा क्लोज रहने वाले हैं। तो अगर आपको एक चीज बताएँ, जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं ना उनमें लीव्स नहीं होती, अब लीव्स नहीं है तो स्टोमेटास नहीं है, ठीक है, उसमें पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ओके, बहुत कम स्टोमेटास प्रेजेंट, पोर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि नाइट के टाइम पे ओपन हो जाते हैं। और जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं ना वो नाइट के टाइम में ही photosynthesis करते हैं। वो दिन के टाइम क्या करते हैं, अब यहाँ पे प्रोसेस देखते हैं डे के टाइम क्या होता है। डे के टाइम वो सनलाइट की एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, हमें मालूम है क्लोरोफिल करेगा, ठीक है, तो क्लोरोफिल क्या करेगा, सनलाइट की एनर्जी को स्टोर कर लेगा माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया स्टोर करने के लिए तो है ही बैठा, ठीक है, तो एनर्जी स्टोर हो गई वहाँ पे। उसके बाद जैसे ही रात होती है तो पोर्स ओपन हो जाते हैं प्लांट के, ठीक है, प्लांट के पोर्स ओपन हो जाते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर आने देते हैं और ऑक्सीजन बाहर रिलीज कर देते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि भाई दिन को क्यों नहीं चूज किया, क्या दिक्कत थी डेजर्ट प्लांट्स को जो रात में ही करना है इनको? तो बहुत दिक्कत है भाई इनको, क्योंकि दिन के टाइम आप जानते हो ट्रांसपीरेशन होता है। अब क्वेश्चन ये है कि मैम ट्रांसपीरेशन क्या होता है? ट्रांसपीरेशन का मतलब होता है बेटा कि जो प्लांट के बॉडी में जो वाटर है ना वो इवेपोरेट होके पोर्स के थ्रू, स्टोमेटा पोर्स के थ्रू उड़ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ हम बात कर रहे हैं डेजर्ट प्लांट की, तो डेजर्ट प्लांट तो ऐसे एरिया में उगते हैं जहाँ पे पानी वैसे ही कम होता है, है ना। तो दिन के टाइम पर अगर ट्रांसपीरेशन होने लगा तो इतना तो पानी ही नहीं है कि ट्रांसपीरेशन हो सके, ठीक है, और वो प्लांट सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा वहाँ पे, तो उनकी मजबूरी होती है। तो वो कहते हैं ठीक है दिन में तो खाना बना नहीं सकते, धूप इतनी तेज है, सारा पानी ऐसे ही हवा हो जाएगा, फिर photosynthesis कैसे करेंगे, ठीक। तो वो चूज करते हैं रात में photosynthesis करना, क्योंकि रात में तो सनलाइट नहीं है, गर्मी नहीं है, जिसकी वजह से ट्रांसपीरेशन रेट बहुत कम होगा। ऐसा नहीं बोल रहे कि जीरो होगा, लेकिन बहुत कम हो जाएगा, ठीक है, बहुत कम हो जाएगा, जिससे वाटर लॉस कम होगा और जो पोर्स ओपन होने की वजह से CO2 और ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो पाएगा और आसानी से प्लांट photosynthesis कर सकेगा। तो डेजर्ट प्लांट नाइट में photosynthesis करते हैं ताकि ट्रांसपीरेशन को रोका जा सके, ओके, ना कि डे टाइम में, ठीक है। इसीलिए डेजर्ट प्लांट रात में भी ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। बाकी जो प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, रात में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, पर डेजर्ट प्लांट रात में ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। क्यों? क्योंकि वो रात में CO2 को कंज्यूम कर रहे हैं और photosynthesis कर रहे हैं, और उसके बाद क्या हो रहा है, ऑक्सीजन रिलीज हो रही है। तो ये राज था डेजर्ट प्लांट्स का कि वो दिन में क्यों नहीं photosynthesis करते, रात में क्यों करते हैं, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं। एक एक्टिविटी दे रखी है आपकी बुक में, यहाँ पे ग्लूकोज टेस्ट है, ठीक है।
ग्लूकोज टेस्ट, जो ग्लूकोज है ना, अगर स्टार्च है, मैंने भी आपको बताया कि जो स्टार्च की फॉर्म में स्टोर होगा, तो ये जो प्लांट में जो स्टार्च होता है अगर उस पर आयोडीन टेस्ट किया जाए तो वो ब्लू कलर की हो जाएगी। मतलब प्लांट के जिस पार्ट पे, जिस पार्ट पे स्टार्च है, अगर आप उस पर ब्लू आयोडीन गिराओगे या आयोडीन टेस्ट करोगे तो क्या होगा, वो ब्लू हो जाएगा। तो यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट कर रखा है इन्होंने, यहाँ पे एक लीफ लिया है जिसके कुछ पोर्शन ही ग्रीन है, इस तरह के कुछ लीव्स होते हैं, स्पीशीज होती हैं जिनमें पूरा लीफ ग्रीन नहीं होता, मीन्स पूरी लीफ पे क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। तो उसको एक्सपोज किया सनलाइट में और जब इस येलो वाले पोर्शन पे गिरा के देखा तो कोई आयोडीन टेस्ट नहीं आया, और ग्रीन वाले पे गिरा के देखा तो आयोडीन टेस्ट आया, ठीक है। तो इसका मतलब ये ये प्रूफ करने के लिए था कि उसी पोर्शन में photosynthesis होगा जहाँ पे क्लोरोफिल है, और जब photosynthesis होगा तो वो ग्रीन अपीयर होगा, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि बताओ भाई प्लांट के कौन से पार्ट में photosynthesis हो रहा है कौन से नहीं, तो आपको प्लांट से पूछने की जरूरत नहीं है, आप बस ये देखोगे कि प्लांट का कौन सा पार्ट ग्रीन है, ठीक है। जो ग्रीन होगा वो चीख चीख के बोलेगा यहाँ हो रही है photosynthesis, देखो मुझे, मैं ग्रीन हूँ, ठीक है। तो वो ग्रीन पार्ट प्लांट का आपको बताता है कि यहाँ पे photosynthesis हो रहा है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं स्टोमेटा की। खैर मैंने बहुत सारे फंक्शंस आपको ऑलरेडी स्टोमेटा के बता दिए हैं कि भाई ये डे के टाइम में ओपन होता है, ठीक है, नाइट के टाइम पे क्लोज होता है। इसके अलावा अगर इसके फंक्शन की बात करें तो ये गैसेस एक्सचेंज करता है, मीन्स CO2 को अंदर लेगा और कार्बन डाई CO2 को अंदर लेगा और ऑक्सीजन को बाहर रिलीज कर देगा, ठीक है। इसके अलावा ट्रांसपीरेशन बताया, जो रीजन है डेजर्ट प्लांट्स का, वो ट्रांसपीरेशन नहीं करना चाहते, इसलिए वो डे, डे टाइम पे क्या रहते हैं, उनके पोर्स बंद रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसका फंक्शन क्या है, ट्रांसपीरेशन करना है। तो ये बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है बेचारा, अकेली जान और बहुत सारे काम है इसके पास, ठीक है। दिन के टाइम ओपन रहेगा, रात में क्लोज रहेगा, इसको गैसेस एक्सचेंज करना है, इसको ट्रांसपीरेशन भी करना है। अब क्वेश्चन ये है कि भाई कैसे दिन के टाइम ओपन रहता है और रात के टाइम क्लोज हो जाता है, ठीक है। इसको कैसे पता चल जाता है कि भाई सुबह हो गई जागो, ठीक है, और रात हो गई सो जाओ। तो यहाँ पे बच्चे ये जो फंक्शन होता है ना, ये वाटर एब्जॉर्प्शन से होता है। ये गार्ड सेल्स हैं, ठीक है, ये जो आप सेल्स देख रहे हो ये गार्ड सेल्स हैं, ये स्टोमेटा पोर है, सेंट्रलाइज पार्ट है जो। तो ये स्टोमेटा पोर जब इन गार्ड सेल्स में पानी फिल होता है, ठीक, जैसे सनलाइट आती है, दिन होता है, तो गार्ड सेल्स में पानी फिल हो जाता है। पानी फिल होने की वजह से स्वेल अप हो जाते हैं, मतलब फूल जाते हैं, और फूल कर कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बना लेते हैं जिससे कि ऑटोमेटिकली ये स्टोमेटा पोर ओपन हो जाता है। लेकिन डे के टाइम, नाइट के टाइम पे ये जो वाटर होता है वो इससे बाहर रिलीज हो जाएगा, ठीक है। पोर से क्या होगा, वाटर बाहर रिलीज हो जाएगा। जब वाटर बाहर रिलीज हो जाएगा तो ये सेल्स फ्लैसिड हो जाएंगे, मतलब चिपटे से हो जाएंगे, जिसकी वजह से ये पोर अपने आप ही क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। तो क्लोजिंग एंड ओपनिंग का जो फंक्शन है गार्ड स्टोमेटा का, वो कौन परफॉर्म करने वाला है? गार्ड सेल्स परफॉर्म करने वाले हैं। गार्ड सेल्स हेल्प करते हैं इसकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग में, ठीक है। तो इस तरह से आपके स्टोमेटा मीन्स प्लांट्स के स्टोमेटा पोर्स डे के टाइम ओपन होते हैं और रात के टाइम क्लोज होते हैं, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस था किसी प्लांट में किस तरह से डाइजेशन, सॉरी, किस तरह से Nutrition ऑब्टेन करता है, किस तरह से photosynthesis करता है और किस तरह से अपना खाना बनाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे हेटेरोट्रॉफिक Nutrition मीन्स अमीबा और ह्यूमन डाइजेशन किस तरह से प्रोसेस होंगी, कौन-कौन से पार्ट्स होंगे। So do subscribe my channel. Thank you.